हेलो एवरीवन, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है TRUE REPAIR में। मैं मौसम हाजिर हूँ एक और सोल्यूशन के साथ। So let's start the operation. So friends, यहाँ पे आप मेरे हाथों में देख सकते हो एक ओसी पेपर जो कि बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है और नीचे आप देख सकते हो C2 का mobile फ्रेम टच और एक ओरिजिनल डिस्प्ले, ठीक है। तो टच और डिस्प्ले को हम आपस में जोड़ के कॉम्बो बनाने वाले हैं ओरिजिनल वाला। तो किस तरह से करना है दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप मेरे हाथों में देख सकते हो Realme C2 का एक टच जो कि सोल्डरिंग टच है और यहाँ पे है इसका ओरिजिनल डिस्प्ले जो कि हमने पहले ही सेपरेट करके रखा हुआ है, ठीक है। तो किस तरह से दोस्तों इसको सेपरेट करना है आप मेरे दूसरी वीडियो में देख सकते हो, चैनल में ऑलरेडी डला हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जो कि हमने सेपरेट किया हुआ टच है ओरिजिनल वाला, ठीक है। और यहाँ पे हमने दो दूसरा वाला जो टच अच्छा क्वालिटी का वो ले लिया है और यहाँ पे है ओरिजिनल डिस्प्ले, ठीक है। तो इन दोनों को हम आपस में जोड़ने वाले हैं। तो किस तरह से दोस्तों जोड़ना है, सबसे पहले तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इन इसको नीचे एक रबर पैड में रख देंगे डिस्प्ले को और अच्छी तरह से दोस्तों इसको क्लीन कर लेना है, ठीक है। इसमें कोई भी धूल मिट्टी या डस्ट रहना नहीं चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद ही हम इसको ओसी पेपर को अच्छे से सेट करेंगे। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, जो Realme C2 का टच डिस्प्ले है और जो Oppo A1k का टच डिस्प्ले है दोनों एक ही है। तो यहाँ पे जो Realme का C2 है Oppo A1k का रीब्रांडिंग है, ठीक है। तो दोनों का डिस्प्ले एक ही है, अंदर का सेम सब सब कुछ एक ही है, खाली oppo और Realme दोनों कंपनी अलग अलग ब्रांडिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरह से हम इसको क्लीन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो ओसी पेपर है वो हम ले लेंगे और इसके ऊपर का जो दो लेयर होता है, पहला वाला स्टिकर उसको हम हटा देंगे और उसके बाद जो ग्लू वाला लेयर है उसको आधा ही इस तरह से रैप करेंगे उंगली से पकड़ के। और नीचे जो डिस्प्ले में दोस्तों जब जहाँ पे पत्ता होता है कनेक्टेड डिस्प्ले के साथ, ठीक उसी के बॉर्डर में कुछ इस तरह से दोस्तों इसको पहले थोड़ा सा लगाएंगे, इस तरह से सेटल कर देंगे, ठीक है, दोनों ओर से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो रोलर है उसकी मदद से हल्का सा प्रेशर देते हुए नीचे डिस्प्ले में इसको इस तरह से एक ही स्पीड में रैप कर देना है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप इसको लगा सकते हो। आपको पहली बार में शायद नहीं होगा, एक दो बार ट्राई करने से आपको ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। एकदम ईजी है दोस्तों, कोई भी मुश्किल वाला काम नहीं है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसको करने के बाद दोस्तों इस तरह से आप इसको थोड़ा सा इस तरह से इसको फिक्स कर दे, फिक्स कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों हम इसको ले लेंगे और यहाँ पे दोस्तों जो बाकी जो बचा हुआ साइड में जो ग्लू का पेपर रखा हुआ है तो उसको हम काट देंगे। तो किस तरह से करना है दोस्तों, एकदम इजी तरीका मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले तो इसको नीचे प्लेन सरफेस में रख दीजिए इस तरह से और एक ब्लेड ले लीजिए धार वाला, जो सर्जिकल ब्लेड आता है वो होगा तो बहुत ही बढ़िया है। और कुछ इस तरह से दोस्तों एकदम साइड में से इस, तो, इस तरह से इसको काट दीजिए। तो पूरा पेपर को नहीं काटना है, खाली ग्लू इस तरह से आप इसको एक लाइन खींच देंगे तो ग्लू जो है दोस्तों उस शेप में साइड में से उखड़ के आ जाएगा, ठीक है। तो किस तरह से करना है दोस्तों मैं आपको बोल के नहीं बता सकता, आप देखिए इसको ध्यान से तो आपको आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आपको करके दिखाते हैं। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपको इसको रैप करके उठा लेना है और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये जो एक्स्ट्रा ग्लू है निकल जाएगा। और जो पेपर है दोस्तों बाद में हम जब इसको खींचेंगे तो इसको उठाने में भी आसानी होगा और ये कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो इस तरह से दोस्तों आपको ग्लू को उठा देना है, ठीक है, और पेपर जो है बाद में हम उठा देंगे।
ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो है रेडी हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो टच है उसको हम रेडी कर लेंगे। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो स्टिकर है ऊपर का जो एक पेपर होता है उसको हम निकाल देंगे। और यहाँ पे दोस्तों जो डिस्प्ले है उसको हम फ्रेम में लगा देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको लगा दीजिए और आप चाहे तो इसको दोस्तों डायरेक्टली भी फिक्स कर सकते हो। मैंने पहले वाला वीडियो में मैं आपको दिखाया था किस तरह से करना है, तो आप जाके उसको देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इस तरह से आप इसका स्टिकर को हटा दीजिए टच का अच्छी तरह से, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा टच है रेडी हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, डिस्प्ले का ऊपर का जो उसी वाला पेपर है हमने थोड़ा सा बढ़ा के रखा था, तो उसको इस तरह से आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। तो कितना बढ़िया है दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं है, आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से ये निकल चुका है पेपर। तो अभी हम क्या करेंगे दोस्त, तुरंत जो टच है उसको इस तरह से लगा देंगे। तो इसको लगाने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम ऊपर की ओर से इस तरह से जहाँ पे नोच होता है कैमरा वाला, वहाँ से हमको इसको थोड़ा सा प्रेस करते हुए एकदम समान तरीके से धीरे धीरे छोड़ना है, ठीक है। जिस तरह से हम टेम्पर लगाते हैं mobile में तो उसी तरह से लगाना है। और उसके बाद दोस्तों इसको इस तरह से निकाल लीजिए। तो उसके बाद दोस्तों आपको इसको प्रेस नहीं करना है हाथों से, ठीक है। तो ये काम दोस्तों है जो हमारा पंचिंग मशीन है उसका है। तो चलिए आपको ले जाते हैं पंचिंग मशीन की ओर। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पास है बबर टूल्स का 2100 प्रो, बहुत ही बढ़िया है। इससे पहले हमारे हमारे पास जो ट्रायंगल का था तो वो भी बहुत ही बढ़िया था। तो यहाँ पे हमने दूसरा वाला मशीन भी ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम पंचिंग कर देंगे। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको डिस्प्ले को रबर पैड में रख देंगे। तो दोस्तों एकदम ध्यान से देखिएगा, बहुत ही बढ़िया है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपको इसको इसमें रख देना है। अगर दोस्तों आपके पास पंचिंग मशीन नहीं है या कोई भी सुविधा नहीं है पंचिंग मशीन का आसपास में, ठीक है, तो आप चाहे तो इसको डायरेक्टली हाथों से भी फिक्स कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से बिना बबल्स आए, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों आपको मेरे चैनल में जाना होगा, वहाँ पे सी टू या ए वन के का, oppo का ए वन के का या तो Realme C2 का टच रिप्लेसमेंट आपको सर्च करना है तो वो निकल के आ जाएगा। बहुत सारा वीडियो डला हुआ है तो आप जाके ज़रूर देखिएगा। तो बहुत ही बढ़िया ट्रिक्स है, वहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो ये जो है 45 डिग्री तक गर्म होगा और उसके बाद इसको 15 सेकंड के लिए पंच करेगा, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होगा, जो ग्लू है अंदर का वो अच्छी तरह से गल के चिपक जाएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम थोड़ा बहुत जो बबल्स रह जाता है उसको हम निकाल लेंगे बबल रिमूवर की मदद से, ठीक है। तो ध्यान से दोस्तों देखिएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे दोस्तों आपको दिख रहा होगा 24, 25 दिखा रहा है। तो 45 डिग्री तक गर्म होने के बाद दो जो ये 15 सेकंड के लिए इसको पंच करेगा। थोड़ा सा हल्का आयरन पैड है वो हिट करता है इसको, ठीक है। तो आपको इस तरह का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये पंचिंग हो रहा है, तो ये 15 सेकंड के लिए इसको होल्ड करके रखता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे 15 सेकंड हो चुका है और ये पंच हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे आपको दिखाएंगे, इसमें थोड़ा बहुत बबल्स रहेगा ठीक है। तो पंचिंग के थ्रू इसका बबल्स नहीं निकलता। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो थोड़ा बहुत बबल आपको दिखाई दे रहा है। तो इसको हम जो ये बबल रिमूवर है उसकी मदद से आराम से निकाल लेंगे, एक भी बबल्स अंदर नहीं रहेगा। और उसके बाद दोस्तों ये जो है ओरिजिनल कॉम्बो बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक और चीज़ है, आपको टच भी अच्छा क्वालिटी का लेना होगा, नहीं तो वो पूरा तरीके से ओरिजिनल आप कह नहीं सकते, ठीक है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपको इसको बबल रिमूवर में रख देना है। और इसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पे इसको टेन मिनट पे सेट है तो हम इसको फाइव मिनट तक सेट कर देंगे। इसको ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस तक रखना है, ठीक है। उसके बाद हम इसको स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए दोस्तों जब तक ये होता है मैं फटाफट से आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये पाँच मिनट के लिए हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है, बबल रिमूव हो चुका है, पाँच मिनट हो चुका है। तो यहाँ पे हम इसको निकाल लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो जितना भी बबल्स है सारा निकल चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो पेपर है उसको उठा के मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से ये बबल पूरा निकला है या नहीं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से बबल जो है रिमूव हो चुका है, ये कितना शाइन कर रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप ओसी पेपर की मदद से और OCA Machine की मदद से इस तरह से कॉम्बो बना सकते हो। अगर आपका ओरिजिनल डिस्प्ले अच्छा है और टच जो है टूट चुका है या ग्लास जो है टूट चुका है तो आप इस तरह से इसको चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, उसमें पैसा नहीं लगता है, और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।